Good morning friends, welcome to study with Neelam. आज है 28 अक्टूबर और 28 अक्टूबर के सभी best top current affairs question with point to point section हम कंप्लीट करेंगे। उससे पहले अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। आप हमें Social media के सभी प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राप्त हो जाएगा। और हमारे किसी भी वीडियो के सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। साथ ही यहाँ पर आपको लेक्चर की पीडीएफ फाइल भी प्राप्त होगी। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। हाल ही में कौन सा राज्य पहली बार अग्निशमन एवं बचाव सेवाओं में होमगार्ड के रूप में महिलाओं को नियुक्त करेगा? मतलब अब फायर फाइटर्स वुमेन भी इसमें शामिल होंगी। आपको पता होना चाहिए देश की पहली फायर फाइटर वुमेन कौन है, तो वो है तान्या सन्याल। कौन है? तान्या सन्याल। ठीक है, अब ये कौन सा राज्य करेगा नियुक्ति? तो ये करेगा केरल राज्य। कौन करेगा? केरल। तो अब हम बात कर लेते हैं केरल की। तो ये रहा मैप में केरल। कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम है इसकी कैपिटल। राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान और यहाँ के मुख्यमंत्री या सीएम है पिनरई विजयन। मसालों का भाग किसे कहा जाता है? तो ये केरल को कहा जाता है। सबरीमाला मंदिर बहुत ज़्यादा फेमस है, जहाँ पर महिलाओं का आना वर्जित है, तो ये कहाँ पर है? केरल में है। मोहिनीअट्टम नृत्य किस राज्य का है? तो ये केरल राज्य का है। बहुत ज़्यादा पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन, याद रखिएगा। मालाबार तट किस राज्य के तट को कहा जाता है? तो केरल के तट को ही क्या कहा जाता है? मालाबार तट कहा जाता है। फ्री इंटरनेट सेवा देने वाला देश का पहला राज्य कौन है? केरल है। और केरल में जो इंटरनेट सर्विस है उसे मौलिक अधिकार माना जाता है। ठीक है कि नेट सर्विस सबको प्राप्त होना चाहिए। नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस के साक्षरता वृद्धि दर में केरल 96.2% के साथ देश में शीर्ष स्थान पर है साक्षरता में। ठीक है, याद रखिएगा। State of young child report in India में शीर्ष राज्य कौन सा रहा देश में? केरल रहा है। आदिवासी बच्चों को मातृभाषा में पढ़ाने के लिए, शिक्षा देने के लिए नमंत बसई परियोजना प्रारंभ की थी केरल सरकार ने। कौन सी जनजाति? पिरुलू। ठीक है, ड्रीम केरल प्रोजेक्ट, खाद्य वन परियोजना, जियो फेंसिंग एप्लीकेशन का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य केरल बना है। मैं भी डिजिटल हूँ अभियान डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए प्रारंभ किया गया था। आर श्रीलेखा ये केरल की पहली महिला डीजीपी हैं। और देश की पहली महिला डीजीपी कौन है? कंचन चौधरी। ठीक है, मतलब थी, उनका निधन हो चुका है। देखिए मैं आपको बहुत ज़्यादा बताती हूँ, पहला पहला पहला, वैसे तो आपको सभी पहले याद रखना है, लेकिन स्पेशली महिलाओं से रिलेटेड जो फर्स्ट महिला है किसी भी फील्ड में, तो उनसे रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं। ठीक है, इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी एक से दो दिनों में, तो आप सभी लोग उसे देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहां से क्वेश्चन बनना कंपलसरी है।
देश की पहली सुपर फैब लैब की स्थापना कहाँ की गई है? केरल में की जाएगी। एलएनजी से बस सेवा कहाँ प्रारंभ हुई है? केरल के कोच्चि में प्रारंभ हुई है। टॉप थिंकर मैगजीन कहाँ की है ये? यूके, यूनाइटेड किंगडम की है। 2020 में टॉप थिंकर की सूची में शीर्ष स्थान पर रही थी कौन? केरल की स्वास्थ्य मंत्री के के शैलजा। कोविड 19 के दौरान इनके द्वारा किए गए सराहनीय कार्यों के लिए इसे, इन्हें इस मैगजीन में टॉप सूची में शामिल किया गया है के के शैलजा को, और इन्हें यूनाइटेड नेशन के द्वारा भी सम्मानित किया गया है। देश का पहला चिकित्सा उपकरण पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो केरल में स्थापित किया जाएगा। मीनाक्षी मंदिर ये आपको तमिलनाडु में मिलेगा और कोणार्क के सूर्य मंदिर ये उड़ीसा में मिलेंगे। ये मंदिर से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसलिए मैंने यहाँ इंक्लूड कर दिए हैं। ओके, के फोन अभियान ये केरल सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया था। प्लाज्मा थेरेपी का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य अगर आपसे पूछा जाता है तो आपका आंसर होगा केरल। आर श्रीलेखा क्या है? केरल की पहली महिला डीजीपी हैं। इंडिया टुडे हेल्थगिरी पुरस्कार 2020 से केरल को सम्मानित किया गया है। ह्यूमन बाय नेचर अभियान पर्यटन अभियान के लिए पाटा ग्रैंड पुरस्कार 2020 ये केरल ने जीता है। गैर संक्रामक रोगों पर नियंत्रण के लिए यूनाइटेड नेशन अवार्ड से केरल को सम्मानित किया गया है। देश का पहला चिकित्सा उपकरण पार्क ये हम देख चुके हैं, केरल में बनेगा। पूरी तरह से डिजिटल हाईटेक क्लासरूम बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया? सरकारी स्कूलों को बनाया है तो ये केरल है। और केरल का मेगा फूड पार्क पहला कहाँ खुला है? तो केरल के पलक्कड़ जिले में खुला है। तो ये सभी केरल से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के पॉइंट थे, ये सभी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा, भारत में सतर्कता जागरूकता सप्ताह निम्न में से किस नेता के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, कब मनाया, इनका जन्मदिन कब है? 31 अक्टूबर को है। तो ये सप्ताह मनाया जाता है, वीक है ना। कब से होता है ये? 27 अक्टूबर से 2 नवंबर तक ये वीक चलता है। ठीक है, सतर्कता जागरूकता सप्ताह 27 अक्टूबर से 2 नवंबर को। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा? सरदार वल्लभ भाई पटेल। कौन मनाता है ये सतर्कता जागरूकता सप्ताह? तो ये मनाता है केंद्रीय सतर्कता आयोग, सीवीसी। ठीक है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन मनाता है। और हमारे सीवीसी कौन है? केंद्रीय सतर्कता जागरूकता जो आयोग है, आयोग है उसके अध्यक्ष कौन है? तो ये हमारे केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं संजय कोठारी। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ओके, हाँ, और जो केंद्रीय सतर्कता आयोग है उसके द्वारा सतर्कता जागरूकता सप्ताह की थीम क्या रखी गई है? तो थीम आपको याद रखनी है सतर्क भारत समृद्ध भारत, सतर्क भारत समृद्ध भारत, ये इसकी थीम थी। ओके, आई होप आपको याद हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, हाँ यहाँ से एक और चीज याद रखिएगा, जो 31 अक्टूबर है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो जन्मदिन है, उस जन्मदिन को हम मनाते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में, नेशनल यूनिटी डे। ओके, ये भी याद रखिएगा। और यूनिटी से आपको याद आ रही होगी स्टेचू ऑफ यूनिटी कहाँ पर है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और उससे रिलेटेड, स्टेचू ऑफ यूनिटी से रिलेटेड जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको आते हैं वो आप सभी कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, जितने पॉइंट आते हैं। जिस तरीके से मैं आपको पढ़ाती हूँ, एक क्वेश्चन से 4 से 5 या 10 क्वेश्चन कंप्लीट कराती हूँ, उसी तरह से जब लोग आप लोग आंसर करें कमेंट सेक्शन में तो कोशिश किया कीजिए कि रिलेट करके आप आंसर करें। उससे आप जब इस तरीके से कमेंट में लिखना शुरू करेंगे तो आप में वो चीज़ डेवलप हो जाएगी कि ऑटोमेटिकली दिमाग काम करेगा कि आप कनेक्ट कर पाएँ। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में गिनी के राष्ट्रपति निम्न में से कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं गिनी के राष्ट्रपति अल्फा कोंडे। ये राष्ट्रपति के रूप में तीसरी बार निर्वाचित हुए हैं। कौन? अल्फा कोंडे। कहाँ के बने हैं ये राष्ट्रपति? गिनी के। तो अब हम मैप में देखेंगे गिनी को। तो ये देखिए अफ्रीका महाद्वीप का देश है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर अफ्रीका के पश्चिम में, ठीक है। तो ये है क्या? गिनी। कैपिटल क्या है इसकी? कैपिटल है क्रॉनिक और क्रोनिक के, और करेंसी क्या है? गिनी फ्रांस। गिनी फ्रांस यहाँ की करेंसी है। और राष्ट्रपति हम देख चुके हैं कौन बने हैं? अल्फा कॉन्डे यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं। तो ये लोकेशन आप याद रखिएगा। पड़ोसी देश कौन कौन से हैं? ये देखिए, ये माली है, ठीक है, सेनेगल है, और सीरिया, लेबनान है, लाइबेरिया है। तो ये आपको याद रखना है पड़ोसी देश। अदर ऑप्शन हम देख लेते हैं यहाँ पर, साद हरीरी। साद हरीरी कहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं अभी? तो ये बने हैं लेबनान के प्रधानमंत्री। माइकल मार्टिन ये कहाँ के बने हैं? तो ये बने हैं आयरलैंड के प्रधानमंत्री। और अलेक्जेंडर डेक्रो कहाँ के बने हैं? ये बने हैं बेल्जियम के प्रधानमंत्री। ओके, तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, आप इन्हें याद रखिएगा। तो ये तो बने हैं कहाँ के? गिनी के राष्ट्रपति। गिनी के प्रधानमंत्री कौन है? तो वो हैं अब्राहिम केसोरी जोफेनी। अब्राहिम केसोरी जोफेनी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में federation of Indian fantasy sports ने किसे अपना अध्यक्ष बनाया है? फेडरेशन ऑफ इंडियन फैंटेसी के अध्यक्ष बन गए हैं बिमल जुल्का। कौन बन गए अध्यक्ष? बिमल जुल्का इसके अध्यक्ष बन गए। अब आपको याद आ रहा होगा कि आपने बिमल जुल्का का नाम पहले भी सुना है। तो ये क्या है हमारे मुख्य सूचना आयुक्त, central chief information office कमिश्नर है ये, ठीक है, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर। तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। और अभी इन्हें अभी इन्हें किसका अध्यक्ष बना दिया गया है? तो ये अध्यक्ष बन गए फेडरेशन ऑफ इंडियन फैंटेसी, ठीक है, बिमल जुल्का। अदर ऑप्शन को देखते हैं हम तो नवतेज सिंह ये क्या बन गए? माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। पीडी वाघेला ये किसके बन गए? तो ये बन गए हैं आपके ट्राई के अध्यक्ष। और जेन फ्रेजर ये सिटी ग्रुप की पहली महिला सीईओ हैं। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी की गई फोर्ब्स वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2020 या विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2020 की सूची में कौन शीर्ष पर है? मतलब किस कंपनी के जो कर्मचारी हैं वो सर्वश्रेष्ठ हैं, ठीक है, बेस्ट हैं एम्प्लॉयर। तो राइट आंसर होगा सैमसंग कंपनी। किस कंपनी के हैं? सैमसंग कंपनी के हैं, ठीक है। तो ये सैमसंग कंपनी किस देश की है? देखिए आप लोगों को मैं बार बार बोल रही हूँ, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर मैंने लगभग 50 कंपनियां जो करंट में इंपॉर्टेंट हैं, किस देश की कंपनी है ये क्वेश्चन आता है, ठीक है, और किस सेक्टर से जुड़ी हुई है ये आता है, तो और उसके फाउंडर कौन है। तो ये तीन क्वेश्चन मैंने उस पूरी लिस्ट में दिए हैं। आप लोग जिन स्टूडेंट्स ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जाकर चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ओके, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए टेलीग्राम चैनल। तो यहाँ पर हम बात करते हैं सैमसंग कंपनी किस देश की है सबसे पहले, तो ये साउथ कोरिया की कंपनी, और अभी चर्चा में क्यों रही थी? इसलिए रही थी कि इसके जो प्रेसिडेंट थे कौन, ली कू ही, उनका निधन हो गया है, ठीक है, तो इसलिए ये चर्चा में थी। तो ये तो क्या हो गया हमारा कि भाई इस लिस्ट में पहले नंबर पर कौन रहा, सैमसंग रहा है। दूसरे स्थान पर कौन रहा, दूसरे स्थान पर है अमेजन, और तीसरे स्थान पर कौन है, तो तीसरे स्थान पर है आईबीएम। ओके, पहला सैमसंग, दूसरा अमेजन और तीसरा आईबीएम रहा है। इस लिस्ट में भारतीय कंपनी कौन सी शामिल रही? भारतीय कंपनियों में रही एचसीएल, ठीक है, एचसीएल जो कंपनी है आपको पता होगा, कंप्यूटर लैपटॉप निर्माता, तो ये एचसीएल इस लिस्ट में तीसवें स्थान पर रही है, थर्टी रहा इसका स्थान, और भारत में ये पहले स्थान पर रही है, ठीक है। भारतीय कंपनियों में देखा जाएगा तो एचसीएल पहली है वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 में, और ओवरऑल रैंकिंग देखी जाएगी तो ये थर्टी है। इससे पहले आपको याद होगा कि वर्ल्ड बेस्ट पीएसयू की जो रैंकिंग आई थी, पब्लिक सेक्टर यूनिट की, उसमें इंडिया से कौन सी कंपनी टॉप पर रही थी, तो वो रही थी एनटीपीसी। तो इसे भी आप याद रखेंगे, एनटीपीसी एक नवरत्न महारत्न कंपनी है, ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसने वर्ल्ड बिहेवियर श्रेणी में, ठीक है, मतलब जो पक्षी होते हैं उनका बिहेवियर, व्यवहार की श्रेणी में लंदन में प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय से वर्ष 2020 के वन्यजीव फोटोग्राफर का पुरस्कार जीता है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा संबत सुबैया। संबत सुबैया हैं, ये फोटोग्राफर है और इन्होंने इस कैटेगरी में 2020 का लंदन प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय का पुरस्कार जीता है। और इन्हें इनकी ये जो ईगल और स्नैक की जो फाइट है, इस जो पिक्स है, इस ये फोटो है, इसके लिए ये अवार्ड दिया गया है। ठीक है, अब आपको इससे याद आ रहा होगा world photographer of the year women का खिताब पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बननी है ऐश्वर्या श्रीधर। ठीक है, इन्होंने एक ट्री की फोटो ली थी जिसके आसपास जुगनू जगमगा रहे थे। ओके, साई एबरा इन्हें सहस्त्र शस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया, जो 32 वर्ष के उम्र तक के गणितज्ञों को दिया जाता है। ठीक है, तो और 2019 का किसे मिला था? एडम हार्पर को। ठीक है, सहस्त्र नागार्जुन पुरस्कार, तो ये भी आप याद रखेंगे। और सर्गेई गोर्शकोव ये रशिया के हैं और इन्हें world wild life photographer man 2020 का पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, एक बाघिन के द्वारा पेड़ को गले लगाने वाले फोटो के लिए। तो ये आपको सब याद आ गया होगा, इन सभी पॉइंट को अच्छे से याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से इजराइल के साथ अपने संबंधों को समान करने वाला तीसरा देश कौन सा बन गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सूडान। देखिए, इजराइल के साथ सामान्य संबंधों को बनाने का मतलब मैं आपको बता देती हूँ, जो मेन मुद्दा है मुस्लिम कंट्रीज और इजराइल के मध्य, जो यहूदी देश है, यहाँ पर क्या था, जो जेरूसलम है उसको लेकर जो फाइट चल रही थी फिलिस्तीन और इजराइल के मध्य, उसकी वजह से कई वर्षों से मुस्लिम कंट्रीज और इजराइल के मध्य संबंध अच्छे नहीं थे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, इनके सहयोग से जो फिलिस यूएई है, यूनाइटेड अरब अमीरात और इसराइल, ये है नेतन्याहू, इनके मध्य अच्छे संबंध स्थापित होने के लिए अब्राहम एकॉर्ड, ये मैंने आपको बताया था, अब्राहम एकॉर्ड पर साइन किए गए। उसके बाद से जो मुस्लिम बहुल देश हैं वो इजराइल के साथ या इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात के जो पड़ोसी देश हैं वो संबंध सुधारने की ओर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। और इसी जो ये अब ये प्रयास हुए थे, अच्छे संबंध बनाए गए थे डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा, तो इन्हीं के प्रयासों की वजह से इन्हें नो जो नोबल पीस प्राइज है 2020 का, उसके लिए इन्हें नॉमिनेट किया गया था। किसे? डोनाल्ड ट्रंप को। तो ये भी आप याद रख सकते हैं, पूछा जा सकता है, बस ऐसे ही याद रखिएगा, है ना। तो ये पहली बार इसराइल के साथ अब्राहम एकॉर्ड संबंधों को समान करने के लिए साइन किया गया यूनाइटेड अरब अमीरात के द्वारा। दूसरा देश था आपका बहरीन और तीसरा देश है सूडान। तो आपसे तीसरा देश ही पूछा गया है, बाकी दो को आप याद रखना। पहला पूछा जाए तो यूनाइटेड अरब अमीरात, दूसरा पूछा जाए तो बहरीन और तीसरा पूछा जाए तो सूडान। तो अब हम मैप में लोकेशन देखते हैं सूडान की। ये देखिए, ये है दक्षिण सॉरी अफ्रीका महाद्वीप। और ये जो आप लोकेशन देख रहे हैं ये कौन है? सूडान कंट्रीज के। कैपिटल क्या है? खार्तूम है। करेंसी क्या है? सूडानीज पाउंड। क्या है? सूडानीज पाउंड। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में हाईवे हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए national highway authority of India ने किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? तो राइट आंसर होगा आईआईटी जोधपुर के साथ विशेषज्ञता साझा करने के लिए। मतलब रोड निर्माण में विशेषज्ञता एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना चाहिए, लंबे समय तक रोडों का इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे, इन इस तरीके की विशेषज्ञताओं के लिए आईआईटी जोधपुर और national highway authority of India के मध्य समझौता हुआ है। ठीक है, आप लोगों को पता होना चाहिए नेशनल हाईवे अथॉरिटी के द्वारा क्या था, अभी एक ऐप जॉय ऐप डेवलप किया गया था, उस ऐप को आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है एन एच ए आई के? तो इसके वर्तमान में अध्यक्ष है सुखवीर सिंह। कौन है अध्यक्ष? सुखवीर सिंह है। और अदर ऑप्शंस को अब हम देख लेते हैं। आईआईटी खड़गपुर अभी चर्चा में क्यों था? इसके द्वारा कोविरैप, कोविरैप एक डायग्नोस्टिक किट तैयार की गई थी कोविड नाइन्टीन के टेस्ट के लिए, एक घंटे में इसके रिजल्ट आ जाते हैं। ओके, और आईआईटी मद्रास इनके द्वारा मेडिकैप तैयार किया गया था, मतलब जल्दी से एक पोर्टेबल हॉस्पिटल तैयार किया जा सकता है, मेडिकेप एक हज़ार बिस्तरों वाला। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे आईआईटी मद्रास के तरफ से। और आईआईटी कानपुर से आप याद रखेंगे मोबाइल मास्टर टीचिंग प्लेटफॉर्म तैयार किया गया था आईआईटी कानपुर के द्वारा। तो सभी आईआईटी से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको बता दिए हैं, इन सभी को आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में बोलीविया के नए राष्ट्रपति निम्न में से कौन बन गए? तो बोलीविया के नए राष्ट्रपति बन गए हैं यहाँ पर लुइस अर्स। कौन बन गए? लुइस अर्स बन गए हैं, ये आपको याद रखना है। अदर ऑप्शंस को हम देख लेते हैं फटाफट। सादिर जोपराब जो हैं ये कहाँ के प्रधानमंत्री बने? किर्गिस्तान के प्रधानमंत्री बने। इमोमाली रहमान ये कहाँ के प्रधानमंत्री बन गए हैं? सॉरी, ये कहाँ के राष्ट्रपति बने? तो ये तजाकिस्तान के राष्ट्रपति बन गए हैं। माइक पॉम्पियो भी चर्चा में है, कहाँ के विदेश मंत्री हैं ये? अमेरिका के विदेश मंत्री हैं। अब मैं यहाँ पर आपको एक और चीज इंफॉर्मेशन दे देती हूँ कि 25, 26 और 27 अक्टूबर का जो करंट अफेयर का पूरा वीडियो है वो आपका इवनिंग में अपलोड हो जाएगा, तो इसे देखना मत भूलिएगा। इसमें दो वीक जो हमारे हैं वीकली रिवीजन, उसका भी कंटेंट कंप्लीट किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट देख लेते हैं हम मैप में बोलीविया को। तो ये रहा आपका दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप। ओके, साउथ अमेरिका महाद्वीप में ये जो आप देख रहे हैं ग्रीन कलर में, ये क्या है? बोलीविया है। कैपिटल क्या है इसकी? दो कैपिटल है, एक है सक्रे और दूसरी है लोपेज। ठीक है, करेंसी क्या है? बोलीविया, बोलीवियानो।
बोलीविया, बोलीवियनो इसकी करेंसी है और प्रेसिडेंट कौन बन गए? लुइस अर्स बन गए। तो इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो राइट आंसर होगा फिफ्टी नाइन्थ। कब मनाया? 24 अक्टूबर को मनाया है। कब हुई थी स्थापना? 24 अक्टूबर 1962 को इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस की स्थापना की थी। ये हमारे उत्तरी क्षेत्र और हिमालयी क्षेत्र में क्या करती है? भारत की सीमा की रक्षा करती है इंडो तिब्बतन पुलिस। ठीक है, तो इसके अभी वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है? आईटीबीपी के एस एस देशवाल। कौन है? एस एस देशवाल है। और इन्हें किसका एडिशनल डायरेक्टर बनाया गया, अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो वो दिया गया है एनएसजी का, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का। ठीक है, एनएसजी का। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस संस्थान ने छात्रों के लिए फेस रिकॉग्नाइजेशन सिस्टम को प्रारंभ किया है? तो राइट आंसर होगा सीबीएसई के द्वारा। सीबीएसई के द्वारा यह फेशियल रिकॉग्नाइजेशन सिस्टम लॉन्च किया गया है। जो टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं वो अपनी मार्कशीट को क्या कर सकते हैं, इसके माध्यम से, डिजी लॉकर के माध्यम से, अगर वो पासवर्ड भी भूल जाते हैं या मोबाइल नंबर भूल जाते हैं तो वो फेस रिकॉग्नाइजेशन के माध्यम से टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट को डाउनलोड कर सकते हैं। सीबीएसई के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, प्रेसिडेंट कौन है? तो ये है मनोज आहूजा। कौन है? मनोज आहूजा। और UPSC के कौन है? प्रदीप कुमार जोशी। ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन देख लेते हैं फटाफट। टियारा की हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार देश के सबसे भरोसेमंद ब्रांड के रूप में किन्हें चुना गया? अमिताभ बच्चन को चुना गया। 180 सेलिब्रिटीज में कौन चुने गए नंबर वन? अमिताभ बच्चन। और दूसरे स्थान पर कौन रहे? अक्षय कुमार। ठीक है, और स्पोर्ट्स ब्रांड के रूप में किसे चुना गया है? धोनी को चुना गया प्रथम स्थान पर, महेंद्र सिंह धोनी को। Indian Institute of Human Brand के द्वारा trust identified attractive respect and appeal TIARA report जारी की जाती है। अमिताभ बच्चन आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के पहले ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। इन्हें आरबीआई ने चेक धोखाधड़ी के लिए जागरूकता अभियान से भी जोड़ा है, तो ये भी आप याद रखेंगे। सरला पुरस्कार 2020 के विजेता कौन है? नित्यानंद नायक है। कहाँ से हैं ये? ओडिशा से हैं। आईपीएल के दो मैचों में शतक लगाने वाला पहला खिलाड़ी कौन बन गए? शिखर धवन बन गए। केंद्र सरकार ने लोकसभा विधानसभा में चुनाव लड़ रहे प्रत्याशियों के चुनावी खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि की है? दस प्रतिशत की। रिलायंस जियो ने हाल ही में किस देश के साथ क्वालकॉम कंपनी के साथ मिलकर 5G तकनीकी का सफल परीक्षण किया? तो अमेरिका की है ये।
हाल ही में जिस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अगले 26 मार्च 2010 को स्वतंत्रता दिवस 2020 को स्वतंत्रता दिवस की 50वीं वर्षगांठ पर आमंत्रित किया है, वो कौन है? बांग्लादेश है। 2020 wild life photographer of the year का पुरस्कार ऐश्वर्या श्रीधर। हाल ही में पाकिस्तान के तेज गेंदबाज ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया, कौन है? उमर गुल हैं, ठीक है। हाल ही में जिस देश ने छह साल के मॉरेटोरियम के बाद विवादित दक्षिण चीन सागर में तेल और गैस की खोज के लिए फिर से खोज शुरू की है, वो कौन है? फिलीपींस बन गया है। और है अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग के अंतरिम अध्यक्ष किन्हें चुना गया है? डॉक्टर माइकल ईरानी, ये इंडियन है, ठीक है, याद रखिएगा। राजकिरण राय को हाल ही में भारतीय बैंक संघ का अध्यक्ष चुना गया है, जो यूनियन बैंक के एमडीसीओ है और उपाध्यक्ष चुने गए हैं एसबीआई के चेयरमैन दिनेश कुमार खारा को। आईपीएल में 200 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी बन गए हैं। और चाइनीज ऐप टिकटॉक पर बैन लग को हटा दिया है पाकिस्तान ने। विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया गया 20 अक्टूबर को। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे सांख्यिकी दिवस की थीम क्या है 2020 की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफ ओ के पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर के मौके पर कितने रुपए का स्मृति सिक्का जारी किया? पिछहत्तर रुपए का। वह राज्य सरकार जिसने हाल ही में मिशन शक्ति अभियान लॉन्च किया, कौन है? बलरामपुर से उत्तर प्रदेश सरकार। अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाया गया? सत्रह अक्टूबर को। केंद्र सरकार ने केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला का कार्यकाल बढ़ा दिया है, कब तक? बाईस अगस्त 2021 तक। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने घोषणा की है कि ट्रांसफैट फ्री होने का लक्ष्य रखा है, कब? 2022 तक। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में प्रथम स्थान पर कौन सा देश रहा? बेलारूस। भारत का स्थान कौन सा रहा? 107 देशों में 94 रहा है। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का सफल परीक्षण भारत में किया गया है, ठीक है। फेस स्कैन करने वाला देश का कौन सा देश बन गया? पहला सिंगापुर बन गया है। रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशनर पर रोक लगाने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? मतलब हमने आयात करने पर प्रतिबंध लगा दिया है चाइना से, और कहाँ से करते हैं हम? थाईलैंड से करते हैं, ठीक है। चाइना और थाईलैंड से करते हैं नब्बे प्रतिशत आयात, जिसमें हमने चाइना पर क्या कर दी है? रोक लगा दी है। नेक्स्ट है, यूनेस्को में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया है? विशाल वी शर्मा को नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन ऑफ द डे है, हाल ही में निम्न में से किसे एंटी सबमरीन युद्ध पोत को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? तो ये रहे आपके ऑप्शन, सभी को आंसर करना है, एक दो स्टूडेंट आंसर मत किया कीजिए, मैं आप लोगों के लिए मेहनत करती हूँ तो आप लोग भी मेहनत कीजिए। और आपको बता देती हूँ आज से वीडियो कंटिन्यू रहेगा, अब कोई भी वीडियो में गैप नहीं आएगा। ओके, लास्ट वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन का आंसर दिया था प्रीति मेवाड़ा ने। Very good, very good Preeti, आगे भी आंसर करते रहिए और देखते रहिए Study with Neelam.